Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। हम मैथ की पेडागोजी पूरी कंप्लीट कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देख सकते हैं आप। और ईवीएस की थ्योरी भी हमने सारी कंप्लीट कर ली है, सारा कंटेंट हम कर चुके हैं, ठीक है। सीडीपी का हमने पहले ही कर लिया था, अब हम हिंदी करेंगे। आज हम हिंदी की पेडागोजी करने वाले हैं, तो सेशन बहुत अच्छा होने वाला है, लास्ट तक बने रहिए। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को, हिंदी की पेडागोजी यानी भाषा अधिगम और अर्जन। भाषा अधिगम और अर्जन यानी learning and acquisition, language learning and language acquisition. तो क्या होती हैं, क्या इनके बीच में डिफरेंस है, वो आज हम पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। लैंग्वेज एक्विजिशन यानी भाषा अर्जन, नाम से ही पता चल रहा है जो हम एक्वायर कर रहे हैं वो होती है लैंग्वेज एक्विजिशन या भाषा अर्जन। भाषा अर्जन जो है, जो हम अपने डेली रूटीन में, डेली में बोलते हैं अपनी भाषा, जैसे कि हमारी हिंदी है, अपने घर परिवार से जो सीखते हैं, ठीक है, अपने मम्मी पापा से सीखते हैं, दादा दादी से सीखते हैं, अपने एनवायरनमेंट से सीखते हैं, तो वो होती है हमारी भाषा अर्जन, यानी जो हमें एक तरह से जन्मजात मिलती है, ठीक है। एक तरह से जो जन्मजात होती है वो होती है भाषा अर्जन। ये सहज होती है, स्वाभाविक होती है, यानी हमारे बिहेवियर में इसे सीखने के लिए हमें कोई स्कूल तो जाना नहीं पड़ता। अब तीन साल का जो बच्चा है वो इस भाषा को सीख लेता है, यानी सब कुछ बोलने लगता है, तो वो कैसे बोलने लगता है, उसे कोई सिखाया थोड़ी जाता है कि उसे कोई रूल्स थोड़े ही ना पढ़ाए जाते हैं। वो तो अपने घर में ही सीख लेता है, अपनी मम्मी को देखता है, अपने पापा को देखता है बोलते हुए, दादा दादी को देखता है, उन्हें देख के ही सीख लेता है, ठीक है। तो वो क्या होती है जो घर से ही सीख लेता है, भाषा अर्जन। ये सहज होती है, स्वाभाविक होती है, यानी हमारे बिहेवियर में होती है, हमें सीखने की ज़रूरत नहीं होती, ना हमें इसके रूल्स पढ़ने पड़ते हैं, ना ग्रामर पढ़नी पड़ती है, ऐसे ही हमें आ जाती है, ठीक है। अनौपचारिक होती है, यानी किसी भी इंस्टीट्यूट की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। तो ये क्या होती है, हमारी एक तरह से क्षेत्रीय भाषा यानी होम लैंग्वेज हमारी होती है। मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, ये एक तरह से हमारी होम लैंग्वेज होती है, ठीक है। तो ये क्या हुई, भाषा अर्जन, जो सहज होती है, स्वाभाविक होती है, अनौपचारिक तरीके से सीखी जा सकती है, हमारी क्षेत्रीय भाषा होती है, ठीक है, हमारी घर की भाषा होती है, हमारी होम लैंग्वेज होती है। तो ये होती है लैंग्वेज एक्विजिशन या भाषा अर्जन, ठीक है। फिर अब भाषा अधिगम यानी लर्निंग, नाम से ही पता चल रहा है जिसकी हमें लर्निंग करनी पड़ रही है, जिसे हमें याद करना पड़ रहा है, वो है भाषा अधिगम। इसे क्या है, इसके लिए हमें कॉलेज भी जाना पड़ेगा, इंस्टीट्यूट भी जाना पड़ेगा, स्कूल में भी जाना पड़ेगा, तो ये औपचारिक तरीके से आती है, ठीक है। हिंदी देख लेना, अगर गलत हो तो हो सकती है। औपचारिक तरीके से हमें ये आ सकती है, इसके हमें रूल्स भी याद करने पड़ते हैं, ठीक है, यानी इसके हमें नियम भी याद करने पड़ते हैं, ग्रामर भी यूज होती है इसमें, ये हमारी एक तरह से जैसे हम इंग्लिश सीखते हैं, कोई भी लैंग्वेज हम स्कूल में जाके जो सीख रहे हैं वो होती है भाषा अधिगम यानी लर्निंग, ठीक है। किसी बात या विषय के समीप जाना और उसकी सही तरह से पूरी जानकारी प्राप्त करना, यानी बुक से पढ़ना और स्कूल में पढ़ना, पूरी जानकारी उसकी प्राप्त करना, पूरे रूल्स पढ़ना, पूरी ग्रामर पढ़ना, तो वो होती है भाषा लर्निंग, ठीक है। क्या होती है? भाषा अधिगम, लैंग्वेज लर्निंग। फिर भाषा शिक्षण की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए? दो हमने पढ़ी है, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम। भाषा अर्जन जो एक तरह से सीधी बात बात समझ लो कि हमारे जो घर की भाषा है वो है भाषा अर्जन। भाषा अधिगम जो है, जो हमारी स्कूल की भाषा है जो हमें याद करनी पड़ती है वो है भाषा अधिगम, ठीक है। I hope आपको ये समझ आया होगा। फिर है भाषा की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। देखो भाषा जो है, भाषा बहुभाषिकता होनी चाहिए, यानी क्लास में तरह तरह की भाषा अगर यूज हो रही है तो वो हमें एक संसाधन की तरह माननी चाहिए, ठीक है। एक हमें संसाधन की तरह माननी चाहिए, एक रिसोर्स की तरह हमें वो लेनी चाहिए, ठीक है। यहाँ बच्चे एक से अधिक भाषा में व्यवहार करते हैं। जीवन में अलग अलग स्थितियों में अलग अलग भाषा का प्रयोग करने की क्षमता बच्चों में होती है। जैसे कि मैं जाके फॉरेन कंट्री में चली जाऊँ, अमेरिका में चली जाऊँ, तो मैं क्या करूँगी, मुझे वहाँ के परिवेश ऐसा मिलेगा, ऐसा एनवायरनमेंट मिलेगा कि सब लोग इंग्लिश बोल रहे होंगे, तो मुझे क्या है वहाँ मैं उस परिवेश से इंग्लिश सीख लूँगी, यानी मुझे नेचुरली इंग्लिश आ जाएगी उस परिवेश से। तो बच्चे को क्या है, इस तरह का परिवेश देना चाहिए जिससे वो बहुभाषी हो सके, यानी ज़्यादा से ज़्यादा भाषा सीख सके। तो क्लास में क्या है, बहुभाषिकता होनी चाहिए, बहुभाषिकता को पोषित करना चाहिए। तो ये क्या है, एक रिसोर्स की तरह टीचर को मानना चाहिए, ठीक है। तो बहुभाषिकता क्या है, एक रिसोर्स का काम करती है, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। फिर है भाषा शिक्षण। भाषा शिक्षण, भाषा शिक्षण जो है भाषाई कौशल का विकास, दो दो मुख्य कौशल है इसके, ग्रहणात्मक और अभिव्यक्तात्मक। ग्रहणात्मक यानी जो हम ग्रहण कर रहे हैं, जो हम ले रहे हैं। अभिव्यक्तात्मक जो हम अभिव्यक्त कर रहे हैं यानी बोल रहे हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसे हिंदी में? ग्रहणात्मक, रिसेप्टिव स्किल, रिसेप्टिव स्किल, ठीक है। इंग्लिश में भी लिख दे रही हूँ। अभिव्यक्तक में होता है प्रोडक्टिव स्किल। क्या होता है? Productive skill. Receptive skill यानी ग्रहणात्मक, जो हम श्रवण सुन रहे हैं, जैसे कि आप सुन रहे हैं, सुनना, आप लोग कानों में लीड लगा रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं। तो इसके अंदर क्या हो जाता है, हमारा सुनना यानी हमारी लिसनिंग, हमारी लिसनिंग आ जाती है। पठन यानी पढ़ना, यानी पढ़ना, ठीक है, यानी हमारी रीडिंग, ठीक है। अभिव्यक्त, अभिव्यक्तात्मक यानी प्रोडक्टिव, जो हम अभिव्यक्त कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है। भाषण यानी लेखन एवं भाव विचार यानी स्पीकिंग, एंड राइटिंग, ठीक है। तो रिसेप्टिव स्किल के अंदर यानी ग्रहणात्मक के अंदर आ जाता है हमारा सुनना और पढ़ना, जो हम सुन रहे हैं और हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, यानी ग्रहण कर रहे हैं। सुन रहे हैं आप, कानों में लीड लगाई हुई है आपने और आप आराम से सुन रहे हैं और फिर उसके बाद पढ़ रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हैं आप, ग्रहण कर रहे हैं, इन चीज़ों से आप सीख रहे हैं। प्रोडक्टिव यानी अभिव्यक्तात्मक, यानी अभिव्यक्त कर रहे हैं, जिसमें कि आप राइटिंग, अपने विचारों को लिख रहे हैं, बोल रहे हैं तो अपने विचारों को व्यक्त कर रहे हैं, बोल के आप अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, मुख्य कौशल हैं, ग्रहणात्मक और अभिव्यक्त हैं। चार कौशल होते हैं एल एस आर डब्ल्यू, यानी लिसनिंग, लिसनिंग यानी सुनना, स्पीकिंग, स्पीकिंग यानी बोलना, रीडिंग यानी पढ़ना, थोड़ा सा गंदा लिखा जा रहा है, राइटिंग यानी लिखना, ठीक है। चार कौशल होते हैं, इसमें से दो कौशल हमारे रिसेप्टिव यानी ग्रहणात्मक और दो कौशल होते हैं अभिव्यक्तात्मक, ठीक है। फिर भाषा अधिगम की विशेषताएं, जो भाषा हम लर्निंग करते हैं उसकी विशेषताएं कि ये केंद्रीय प्रकृति होती है, अंतर्दृष्टि का विकास होता है, यानी इसे हम क्या करते हैं, एसिमुलेट करते हैं, इस भाषा को हम क्या करते हैं, याद करते हैं, ठीक है। ये क्या है, स्टैंडर्ड रूप है, यानी ये मानक है, मानक रूप है, यानी जिसे हम याद कर सकते हैं, तो ये तरीका अच्छा नहीं है, है ना। फिर अधिगम के नियम है, ये थॉर्नडाइक ने दिए थे, law of readiness, law of exercise और लॉ ऑफ इफेक्ट, यानी तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और कार्य के परिणाम। ये जो ये बिहेवियरिज्म थे, ये कहते हैं कि जो दंड की अपेक्षा पुरस्कार यानी ज़्यादा प्रभावपूर्ण है, अगर तुम बच्चे को दंड दोगे तो वो ज़्यादा इफेक्टिव है, ठीक है। ये रिवॉर्ड और पनिशमेंट की बात करते हैं, रिवार्ड और पनिशमेंट की बात करते हैं बिहेवियरिज्म, ठीक है। प्रयत्न और भूल के सिद्धांत पर आधारित है, यानी शिक्षार्थी की क्षमता क्या होती है, उसकी इच्छा हो तो वो पढ़ेगा, तत्परता हो तो वो पढ़ेगा, यानी वो रेडी भी होना चाहिए पढ़ने के लिए, और कैसे पढ़ेगा, प्रैक्टिस कर करके, एक्सरसाइज कर करके पढ़ेगा और इफेक्टिव हो, ठीक है। तो तीन लॉ इन्होंने दिए हैं, ठीक है।